तो इस वक्त एक बड़ी खबर आरी आपको वो दे देते हैं यहां आपको एक बड़ी खबर बता देते हैं कि अतीक की हत्या के बाद सत्रे पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है यह वो सत्रे पुलिस कर्मी है जो इसकी सुरक्षा में तैना थे उन्ही सभी सत्रे प की हत्या के मामले में 17 पुलिस कर्मियों को सस्पेंट कर दिया गया है इस हत्याकांट के कुछ घंटे के अंदर ही योगी आधितनाथ ने लखनों में एक हाई लेवल बैठक बुलाई थी और उस बैठक के बाद ये जानकारी निकल कर सामने आ रही है कि जो सुरक्षा कर्मी अ सत्रे पुलिस कर्मी तैनाथ होने के बावजूत तीन लोग आते हैं अतीक और अश्रफ की हत्या कर देते हैं और अब सरकार की तरफ से एक बड़ा एक्शन लिया गया है और सत्रे पुलिस कर्मियों को सस्पेंट कर दिया गया है इतना ही नहीं इस पूरे हत्याकान के लिए एक न्याईक जाज के भी आदेश दिये गए हैं तीन सदस्य न्याईक कमिशन के गठन का एलान किया गया है मुख्यमंत्री कार्याले की तरफ से